अच्छा भाई हम सो के उठे हैं कि भाई ये काफ़ी बड़ा यार्ड है, बन यार्ड सा। मैडे मैडे भाई कोई प्रॉब्लम है फिलहाल। ओके ये काफ़ी दूर गिर रहा है भाई। ओ भाई कहाँ गिरा ये? So hey guys welcome back on another episode of gas station simulator. And भाई देखो यहाँ पे हमने लास्ट टाइम पे पार्किंग वार्किंग भाई आप लोगों के सामने कर ही दी थी। एंड भाई हमने काफ़ी सारे चैलेंजेस पूरे कर लिए हैं जो कि फिलहाल मतलब हमारे gas station का ना एक लेवल और अपग्रेड करने में हेल्प करेंगे। ओके अभी भाई यहाँ पे ना कोई भी नहीं है, ठीक है, बस आई थिंक सो वो गाड़ी गैराज में लगने जा रही है क्या? अच्छा भाई उसने आई थिंक सो वॉशरूम यूज करा होगा इसी वजह से। तो फिलहाल यहाँ पे पेट्रोल भरवाने आ गए भाई, हमें सिर्फ और सिर्फ एक कस्टमर को और सर्व करना होगा जो कि मतलब सामान खरीदे और हाँ, उसके बाद में हम इसको अपग्रेड कर पाएंगे, ठीक है ना। तो आई थिंक सो इसने भाई सामान खरीदा है। मैं फटाफट से एक ना भाई इसके अंदर तेल भर देता हूँ तेजी में, क्योंकि कैश रजिस्टर हमारा कंप्लीट होते ही तो हमारा जैसे कैश ये कंप्लीट होगा तो हमारा अपग्रेड हो सकता है उस टाइम पे, है ना। तो मैं फटाफट से भाई इसको स्टार्ट कर लेते हैं। एंड जैसे भाई ये कंप्लीट हो जाएगा तो आप लोग भाई आज देखोगे कि यहाँ पे हम काफ़ी एक सरप्राइजिंग सी चीज़ करने वाले हैं। ओके भाई हमारा अचीवमेंट अनलॉक हो चुकी है। ओ भाई हमारा डस्ट बाउल का जो स्टोव था ना वो खुद से ही भाई लोकल सेलिब्रिटी जो है हम इस टाइम पे हो चुके हैं और ये खुद से ही अनलॉक हो गया। ये काफ़ी अच्छी बात है ना भाई। तो अभी भाई मैं अपने gas station को आ, मतलब कर सकता हूँ अपग्रेड। ओके तो भाई ये मेरा बन गया, देख रहे हो ये रात को भाई चमकेगा जिस टाइम पे यहाँ पे लाइट वाइट लग जाएगी, तो ये काफ़ी प्यारा लगने वाला है। एंड एक्चुअल में ये काफ़ी प्यारा लग रहा है फिलहाल ही। तो मैं फटाफट से ना एक भाई गैराज को कंप्लीट कर, मतलब इसके अंदर एक गाड़ी आई है, एक बार भाई मैं देखूं इसके अंदर क्या क्या ज़रूरतें हैं। भाई एक टायर इसका ख़त्म है बिल्कुल, एक दो टायर तो भाई इसके गए, ख़त्म है बिल्कुल जड़ से, ठीक है। एक को यहाँ रख लेते हैं और दूसरा भी एडवांस में उठा लेते हैं। एंड भाई लोग आप लोग तब तक जाके चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि भाई हम लोग जल्दी से जल्दी अपना जो हमारा फाइव के का टारगेट है मई मंथ का, मैं सोच रहा हूँ भाई आप लोग दो या चार दिन में ही इस चीज़ को कंप्लीट कर दो कि हम लोग भाई अपने ना फाइव के सब्सक्राइबर में दो या चार दिन में ही कंप्लीट हो जाएं, ठीक है। तो देखो भाई आप लोग इतना तो कर सकते हो भाई, I trust you, है ना। तो जब तक हम लोगों हम भाई आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे एपिसोड ऐसे लेके आएंगे ताकि आप लोग भाई हमारा हमारी भी हेल्प करो इस चीज़ में कि हम अपग्रेड और अच्छा कर पाएँ एंड और अच्छे अच्छे गेम लेके आ पाएँ, ठीक है। और भाई बहुत जल्द इस मंडे तक भाई हमारी मेंबरशिप जो है वो भी अनाउंस हो चुकी होगी, तो आप लोग चाहो तो भाई हमारे मेंबर्स भी बन सकते हो, जो कि भाई आप लोगों को लाइव में इन सब में काफ़ी सारे फीचर्स उसी के साथ में अनलॉक हो गए, तो आप देख पाओगे भाई उसी टाइम पे। तो भाई मैंने भाई कंप्लीट कर दिया इसको। अभी रजिस्टर पे तो कोई नहीं है ना, और क्या भाई, अच्छा स्क्रैच आ रखा है एंड एक भाई शीशा भी इसका टूटा है। भाई गाड़ी क्या डेढ़ डेढ़ होके चला रही थी क्या लड़की?
अच्छा भाई इसका शीशा नहीं टूट रखा भाई, ये मेरी गलती थी। I am sorry ma'am, it's our fault. ठीक है, यहाँ पे लगाते हैं भाई फटाफट से। एंड इसका जो ये स्क्रैच वाला पोर्शन है ये कंप्लीट कर देते हैं। देखो भाई कंप्लीट हो गया। एंड अब भाई अब शीशा बदला जाएगा इसका। मतलब भाई तब क्या इसमें कोई अलग सी बात हो रही थी जब मैं उस टाइम पे बदल रहा था? मतलब हम लोग उस टाइम पे बदल रहे थे तो भाई हम गलत कर रहे थे। I think कितना देगी भाई, साढ़े चार सौ रुपये दिए इस लड़की ने। भाई गैराज के अंदर एक कस्टमर है। और भाई मेरा एम्प्लॉयज़ का ट्रेलर क्यों नहीं खुला? मुझे लग रहा है मुझे पहले ट्रेलर्स को बाय करना होगा क्या? देख लेते हैं भाई, अगर स्पोर्ट को भी करना है तो भी पता लगना चाहिए ना। हमें एक नया मेल आया है, जब तक ये आंटी आ रही है तब तक मैं ये मेल पढ़ लेता हूँ। वो खुला नहीं है, मैं पार्किंग खोल लेता हूँ एक तो। ठीक है, क्या सिर्फ पार्किंग का स्पेस खोलने से काम हो जाएगा क्या? अच्छा भाई यहाँ पे फिर दो दो फ्यूल लग सकते हैं। भाई हमारा खाना यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। ओके भाई यहाँ पे, अरे ये कौन आया भाई? अरे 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 भाई तुम कौन हो? अच्छा भाई ये एलियन पहने, एलियन मास्क पहना हुआ ये बंदे आ रहे हैं, इतने लंबे लंबे डंडे इन्होंने लगा रखे हैं भाई, हद से भी ज़्यादा। ओ हेलो अंकल जी कैसे हो? ये कह रहा है डिलीवरी ट्रक भाई मेरा जो है वो वहाँ पे खड़ा हुआ है। ओके ठीक है भाई, एक बार मैं डिलीवरीज ले लेता हूँ इससे। इस बेचारे से भी डिलीवरी लेनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड फिर भाग के भाई मुझे कैश रजिस्टर पे जाना होगा, काफ़ी भाई टफ काम है। ओके मेरा भाई माल आ गया, तू जा भाई। ओके भाई ये जा रहा है यहाँ से। भाई अपने दरवाजे बंद करवा जा मेरे से। डन। ओके भाई वो चला गया उधर से, लेकिन दरवाज़ा बंद नहीं हुआ था, अभी हो गया। अभी ठीक है, कस्टमर भाई दो दो हो चुके हैं इस टाइम पे। कस्टमर एट फुल। अच्छा भाई लाइन लग गई है यहाँ पे कस्टमर्स की। अरे यार मुझे ना खाने का भी ऑर्डर करना पड़ेगा भाई, फूड भी हमारा ख़त्म होता जा रहा है। ये क्या बता रहा है भाई? सर्व ऑल द कस्टमर. ठीक है, ये तो वेटिंग के लिए भाई तैयार खड़े हैं। A client influx is a double edge sword. Okay भाई ये सभी ना फिलहाल जा रहे हैं, और यहाँ पे भी एक कस्टमर और है अभी, उसको भी देखेंगे। बट फिलहाल भाई सारे के सारे बंदे जो है ना ये जा रहे हैं, हम भी जा सकते हैं क्या इनके साथ में? हेलो हेलो, हमें भी ले जाओ। नहीं भाई हमें ले जा रहे। अब बहुत स्लो नाश्ता हुआ आ रहा है यार, आजा तेज तेज आजा। ओवर स्लो आ रहा है यार भाई, क्या हुआ? हेलो मैन इन ब्लैक जी। ओके भाई मेरा टास्क कंप्लीट हो गया, पार्टी बस चली गई। अभी हमारे पास एक कॉल आई है, I think so भाई इसी की है।
भाई इस बंदे की वजह से ही अभी तक हमारा जो कस्टमर का ऑप्शन था ना वो आ ही नहीं रहा था, एक रीज़न यही था। अभी मैं फटाफट से एक बार भाई इनको सर्व कर देता हूँ। हमारा ट्रेलर का ऑप्शन भाई हमारे अंकल की वजह से ही आया है फिलहाल। एंड हमारा भाई खाना सारा का सारा ऑलमोस्ट फिनिश। ऊ लाला क्या बात है, मतलब सिट्टी बजी नहीं है इसको देख के अच्छे से भाई, लेकिन ये काफी कमाल लग रही है लड़की भाई साहब, बहुत सेक्सी लग रही है ये तो। ठीक है ओके भाई, फिलहाल एक काम करता हूँ मैं भाई अपने जो ट्रेलर्स है ना उनको खोल लेता हूँ। एम्प्लॉइज मुझे भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है एम्प्लॉइज की। फिलहाल 249 में भाई मेरा पहला ट्रेलर आ गया है। आई थिंक सो इसके अंदर भाई दो वर्कर आराम से काम कर सकते होंगे ना, उम्मीद है भाई मुझे। अच्छा अगर मुझे एक और ट्रेलर खरीदना होगा तो भाई उसके लिए मुझे पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो भाई हमें लड़की खरीदनी है तो मुझे भाई वो कैशियर पे रखनी होगी, क्योंकि फ्यूल व्यूल मैं भर दूंगा भाई, कैशियर पे सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है। तो एक काम करते हैं भाई, इसको यहीं पे लगा देते हैं। नहीं भाई इसको गैराज में लगाऊंगा, यहाँ तो मैं संभाल सकता हूँ ना, गैराज की ज़रूरत ज़्यादा होती है। तो भाई ये बराबर ही है almost. Fuelling fuelling cleaning cleaning repairing, भाई ये ज़्यादा अच्छी है लड़की। मैंने भाई इसको हायर कर लिया। एंड क्या इसको भी हायर कर सकता हूँ क्या? एम्प्लॉयज़ भाई सबसे पहले मुझे इसको काम देना होगा। Start talking and tasking list, भाई मुझे इसको गैराज में पहुंचाना होगा, रिपेयरिंग कार, ठीक है। मैंने भाई मेरा आज का टास्क ये वाला कंप्लीट हो गया है। मैं भाई एक और को फ़िलहाल हायर नहीं कर सकता, आई थिंक सो बस एक ट्रेलर पे एक ही लड़की रहती है, आई थिंक मुझे ऐसा ही लगता है। हाँ जी भाई एक ट्रेलर पे एक ही रहेगी। हाँ जी भाई मैंने ये संभालने का अकेले ने ठेका लिया है तो भाई मुझे ये संभालना पड़ेगा। ओके एंड इसी वजह से भाई चलते हैं, इसका बिल पे करने के बाद में हम लोग चलेंगे भाई वहाँ पे। एंड आप लोग भाई तब तक मजा लो भाई यहाँ पे, ठीक है। तो अभी हम भाई बेंच पे बैठ के अपना मस्त बियर पी के आते हैं दो मिनट, ठीक है ना। थोड़ा भाई रेस्ट करने को हमारा भी बनता है। ओके ये मैं कहाँ जा रहा हूँ भाई? अच्छा ये रही बेंच भाई। ओके तो भाई सुबह हो गई हमारे बैठते ही वैसे तो। एंड अभी हम एंजॉय कर रहे हैं मस्त वाला। ये खोली बियर, ये हमारी सिप, एंड भाई हो गए नोट के टल्ली टल्ली नहीं होंगे भाई हम। अच्छा भाई हम सो के उठे हैं। ओके भाई ये काफ़ी बड़ा यार्ड है, बन यार्ड सा। एंड पता नहीं यहाँ पे क्या है ये, आई थिंक सो ये प्लेन वाली डीएलसी से कनेक्टेड तो नहीं होगा ना जहाँ तक है। मैडे मैडे भाई कोई प्रॉब्लम है फिलहाल। ओके इमरजेंसी लैंडिंग परमिट, आजा भाई आजा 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 आजा। ओके भाई इसने हमसे ये मांग रहा है कि इसको एक इमरजेंसी लैंडिंग चाहिए, तो हम इसको दे रहे हैं फिलहाल यहाँ पे, क्योंकि ये बंदा डिजर्व करता है बुढ़ाऊ कहीं का हमारा। तो फटाफट से भाई इसको नीचे उतारते हैं। आजा बेटा नीचे आ जाओ। ये काफ़ी दूर गिर रहा है भाई। ओ भाई कहाँ गिरा ये? शिट, ये तो काफ़ी दूर गिरा है गाइस।
एंड अभी भाई आई थिंक सो हमें जाके बचाना होगा एक अच्छे बच्चों की तरह। ओके भाई, जहाँ तक है हमें ही भाई अच्छे बच्चों की तरह बचाना होगा। ये कह रहा है कि फॉलो द स्मोक. अच्छा स्मोक है कहाँ पे, अभी मुझे दिख नहीं वो रही भाई। ठीक है, एक बार भाई ये कह रहा है कि reach the accident area and check what happened. Okay भाई ठीक है। ओके तो भाई बंदा जिंदा बच गया।
Hey, you, Kowalski.
अबे गधे, हेल्प करूँ तो करूँ कैसे?
Airport City Lieutenant here.
खत्म है भाई, पूरा का पूरा प्लेन खत्म हो गया, फिलहाल इंजन खत्म हो गया, अब इसको repair करेगा ये खुद से।
After that,
वैसे उड़ने लायक तो हो गए। After that I meet introduce to some new business.
but first, show me what you're made of.
Okay the first show me you made of.
Go and check that barn.
अबे कुछ भी कह रहा है मतलब भाई हम तेरी सुन रहे हैं तो कुछ भी बोलेगा।
Bowie is still there, and I'll need help from the boat.
ओके भाई इससे बातचीत हमारी हो गई है सारी की सारी। इसने बोला है check the burn area to find something helpful. अच्छा भाई अभी मुझे एक बार ये जाके चेक करके आना होगा कि जो ये बर्न है इसके अंदर पे कुछ ऐसा है जो हमारे काम आ सके, ठीक है ना। तो हम लोगों को वो चीज़ें चेक करके आनी होगी। और वो आगे से भाई रास्ता है इसका, काफ़ी दूर से रास्ता है गाइस, है ना। ये रहा भाई इसका यहाँ से रास्ता। एंड भाई अंदर जाने के लिए कुछ है क्या? ओके अभी मुझे भाई यहाँ पे आई थिंक सो झाड़ू का यूज़ करना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल सही आइडिया भाई मेरा, क्योंकि जाले झाड़ू वाड़ू से ही हटते हैं। और भाई वैसे ही मकड़ियों से बड़ा अजीब सा डर लगता है, ठीक है ना। इसको भी हटा देते हैं। ओके डन। और कहीं पे जाले है नहीं तो मैं फटाफट से इनको ना कूड़ेदान को अंदर रख लेते हैं इसके। ओके और कोई कूड़ा है यहाँ पे? हाँ भाई ये रहा, थोड़ा थोड़ा सा कूड़ा है जिसको मुझे उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है भाई फ़िलहाल बर्न जो है वो clean हो चुका है काफ़ी हद तक। एंड इनको भी भाई मैं डाल देता हूँ। ठीक है फ़िलहाल बर्न भाई हमारा क्लियर हो चुका है, इसको साइड में रख देते हैं फ़िलहाल इसको भी। एंड भाई ये वाला ट्रक, अच्छा भाई ये वाला ट्रक हमें उसके पास में लेके जाना होगा। आई थिंक सो पता नहीं क्या कराएगा भाई वो बंदा हमसे, है ना। कैश रजिस्टर पे भाई फिलहाल पांच बंदे हैं जो कि मैं इसकी मदद करने के बाद ही अब भाई कहीं जा सकता हूँ, अदरवाइज तो नहीं, ठीक है ना। पहले हम भाई इस बंदे की हेल्प करेंगे, उसके बाद ही भाई कुछ देखेंगे। ओके अभी भाई मुझे अपने स्टेशन ना एक तरीके में बंद कर देना चाहिए था थोड़ी देर के लिए, ताकि मतलब मेरी रेपुटेशन डाउन ना होती। 61% पे यार भाई डाउन हो भी सकती है, 1% की बात है। देखो यार फिलहाल तो भाई यहाँ तक हम आ चुके हैं, पहुंच गए। अभी इस वाले प्लेन को ना भाई यहाँ से लेके जाना होगा, ठीक है ना।
Go in my You didn't change it.
ये कह रहा है भाई attach the plane using the magnet.
Nice work, soldier.
ठीक है
We'll need that old fella to drag my plane to the barn.
ठीक है, गुस्सा मत दिला मुझे वरना मैं तुझे पीट दूंगा बुढ़ाऊ।
You know how to
भाई मुझे एक बार इसके ऐसे वाला, ठीक है अभी ये ऊपर कैसे जाएगी ना ये देखना पड़ेगा।
इसमें लिखा है भाई ब्रेक ये रहा and hold shift to turbo mode, press X to switch mode. Okay भाई, फिलहाल ये जो, जो ये जो भी हम ट्रक लेके आए हैं ये पूरा का पूरा ना मतलब फिलहाल के टाइम पे बढ़ चुका है। ओके अभी मुझे ना भाई इसको और जूम करना होगा तो मुझे पता लगेगा मुझे कहाँ पे रखनी है, यहाँ पे, ठीक है। लेकिन ये आगे कैसे बढ़ेगा ना, एक्सटेंड आर्म, अच्छा ई से, अच्छा भाई ठीक है। एंड अभी ना इसको थोड़ा थोड़ा नीचे एंड थोड़ा सा पीछे करते हैं। ओके हल्का सा इधर। एंड भाई एक्स टू मैग्नेट को एक्टिवेट करने के लिए एक्स दबाना होगा और अभी भाई प्लेन को ऊपर उठाना होगा। अरे मैंने सोचा था भाई press X button to activate towing magnet mode. अरे यार मैंने ही गलती करी भाई, मेरे ही समझने में काफ़ी बड़ी गलती हुई है। हल्का सा पीछे एंड भाई हल्का सा,
Oh, yeah.
ओके भाई प्रेस स्पेस बार से तुरंत एक्टिवेट हो गई भाई ये।
I think we're about to achieve something great, friendo.
अभी ना इसको और ऊंचा कर लेता हूँ ताकि ये अड़े नहीं, ठीक है। हमेशा ज़िंदगी में पीछे आने वाले भाई बैक करने की कैसे भूल सकते हैं ना, ज़िंदगी में पीछे आने वाले आदमी ऐसे ही होते हैं। ओके भाई मेरे अकॉर्डिंग तो ये यहाँ पे अच्छा है। एक्स दबाते हैं एंड ड्रॉप।
Nice work.
भाई मैंने क्या परफेक्ट प्लेन को भाई मतलब
Hmm.
भाई सीरियसली मैंने इस प्लेन को काफ़ी अच्छे से मतलब पार्क किया है। भाई ये ट्रक तो तेल कम खाता है ना बाकी के मुकाबले। ओके फिलहाल भाई मैंने ये खड़ा कर दिया है, तो अभी ये कह रहा है भाई डक्ट टेप लो और इसको फिक्स करो। भाई डक्ट टेप से प्लेन उड़ा देगा ये, <laughs> क्या बात है यार। मतलब भाई बंदे का कॉन्फिडेंस ना चौदहवें आसमान से भी ऊंचा है ना। अच्छा ठीक है भाई, वन होल फिक्स डन। थोड़ी सी और यहाँ पे ये भी फिक्स हो गया भाई। बट भाई बड़ी बात है, बंदा जो मतलब कि ये डक्ट टेप की मदद से प्लेन उड़ा देगा। मैं बंदे की हिम्मत मानता हूँ भाई, है नहीं भाई। इसका पिछला हिस्सा भी प्रॉपरली डैमेज हो चुका है। एंड थोड़ा सा इधर थोड़ी सी रह गई भाई। And done, okay done done, fix हो गया भाई। शुक्र है कि मतलब फिक्स हो भी गया। ओके ये वाला होल भी फिक्स हो गया। अभी तो भाई हम तगड़े वाले तीस मार्का हो रहे हैं।
अच्छा इसको ना फिर ऐसे चिपकाते हैं ना, ऐसे नहीं तो ऐसे चिपकेगा ना भाई। होल फिक्स एंड ये वाला लास्ट बचा है भाई। बंदे का कॉन्फिडेंस चौहत्तरवें आसमान पे होगा, सातवें आसमान को छोड़ दो भाई। और कहीं पे भी जरूर टूट फूट रखा होगा भाई ये, है ना। ओ भाई देखो कितना बड़ा होल,
Almost ready.
ये तो मैंने देखा ही नहीं, यही था बस छोटा सा। ठीक है भाई, तो अभी फिलहाल के टाइम पे क्या कह रहा है भाई, रिमेनिंग होल वन। भाई एक और होल रह गया है फिलहाल के टाइम पे। अच्छा मेरी डक टेप खत्म हो गई, मुझे एक और नई डक टेप चाहिए। अच्छा मैंने सोचा मेरा कंप्लीट हो गया काम, बट यही एक होल तो रह गया भाई फिर भी। ओके भाई कहाँ फिक्स हुआ है, ये रह गया भाई, मर जाएगा ये वहीं पे।
Not great.
ठीक है भाई, तो फिलहाल complete
Looks like you're not a useless loafer after all.
है ना, ये भी कंप्लीट हो गया
I could use a runway to take off, friendo. Can you make it work?
है। ये क्या कह रहा है, and duct tape from the jet.
You're not doing it for free.
ठीक है, अभी ना भाई ये कह रहा है रनवे, अब रनवे कहाँ से लाऊं भाई मैं? ये कह रहा है air strip using your PC. अच्छा भाई मुझे पीसी का यूज करके, ओके ये रहा भाई पीसी, इस पीसी का यूज करके मुझे भाई डक टेप चाहिए होगी, है ना, मुझे डक टेप की ज़रूरत है फिलहाल के टाइम पे। तो डक टेप कहाँ से खरीदी जाएँगी भाई? टूल्स के अंदर डक टेप होती है क्या? इसने बोला है भाई DLC content select the upgrade tab. Okay भाई समझ गया, इस ये मतलब जो नया वाला टैब है ना भाई, अपग्रेड में जाएँगे, उसके बाद में air strip में जाएँगे एंड ये नहीं कर सकते, बट हाँ ये कर सकते हैं हम 250 में अपग्रेड। फिलहाल मेरा एक लेवल हो गया एंड भाई उसके अंदर देखो दूसरा प्लेन एक और खड़ा है भाई। ओके तो भाई हमें ना इसको प्लेन ऐसे उड़ाते हुए दिखाना, आ जा आ जा मुन्ना आ जा आ जा बेटे आ जा मेरा बच्चे, आ जा आ जा, तेज तेज लेके आ प्लेन को, थोड़ा सा इधर नहीं,
Anything, goddammit.
आजा आजा बेटे आजा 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 आजा, बहुत प्यार से आजा, सीधा सीधा आइयो बिल्कुल, इधर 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 इधर, थोड़ा सा इधर, एंड भाई उठ जा। ओके भाई फिलहाल हमने भाई इसको बहुत तरीके में कर दिया एंड ये कह रहा है plane is building up speed. ठीक है तो फिलहाल भाई आज का हमारा ये था कि हमने यहाँ पे एक बहुत अच्छा खासा प्लेन उड़ा दिया एंड भाई हमारा ये देखो talk to talk of the town. भाई इस टाइम पे हम इतने ज्यादा अपग्रेड हो चुके हैं कि भाई देखो हमें थ्री स्टार मिल चुके हैं, अभी थे नहीं भाई इस पे।
अच्छा भाई ये रहे एंड इस वाले को भी मैं फ़िलहाल खरीद लेता हूँ। ओके भाई यहाँ पे फ्यूल आ गया है थोड़ा सा मतलब फ्यूल स्टेशन आ गया स्पेशली भाई हमने यहाँ पे जो मतलब प्लेन के लिए नीडेड होता है ना वो सब चीज़ें हमने खरीद ली फ़िलहाल, ठीक है ना। अब ये कह रहा है order the tapes using your PC six. वैसे भाई ऑर्डर्स की क्या ज़रूरत थी ना, मुझे समझ नहीं आता इसने डक टेप मंगवाई क्यों है। वैसे छः मंगवानी है, छः पाँच है ना भाई, अभी एक और हो जाएगी छः, ठीक है। तो मुझे भाई ये छः डक टेप अपने यहाँ पे यहीं पे आएंगी भाई, और कहीं नहीं जाएंगी, है ना। तो फिलहाल चलो ये तो हो गया भाई ऑर्डर डिलीवरी फ्यूल। अच्छा भाई यहाँ पे भाई नए वाला फ्यूल भी मंगाना पड़ेगा, ठीक है। तो भाई ये जो फ्यूल है वो जेट फ्यूल होता है एंड मैंने भाई इसको दो सौ रुपये का ऑर्डर कर दिया है। ओके भाई हमारा फ्यूल वाला भी आ गया एंड हमारा भाई फ्यूल का काम भी कंप्लीट, ठीक है। फिलहाल मतलब हमने यहाँ पे हर एक चीज़ कर दी है। फिल the duct tape, ठीक है डन। अभी यहाँ पे हम डक टेप को भी प्लेस कर देते हैं। फिलहाल भाई यहाँ पे हर एक चीज़ हो गया है। Wait for a signal from the Joy. तो फिलहाल के लिए भाई आज के लिए बस इतना ही कर देते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। एंड भाई आप लोग जाके definitely comment and share subscribe सब कुछ करके मुझे बताओ कि भाई आप लोगों को कैसा लगा हमारा आज का जो हमने किया है, अपनी जो airport वाला जो किया हमने, ये सब आप लोगों को कैसा लगा भाई, ये आप लोग डेफिनेटली मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं। तो भाई तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड भाई भारत माता की जय एंड राधे राधे।